नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे official YouTube channel GS by Niraj sir में। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करता हूं स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और आप सभी लोग अपनी तैयारी में पूरी ईमानदारी के साथ व्यस्त होंगे। आप तैयारी टीजीटी, पीजीटी, आर्ट की कर रहे हैं मित्रों, इसमें एलटी ग्रेड भी शामिल है, एलटी एलटी ग्रेड भी शामिल है। इसकी तैयारी में आप लोग व्यस्त हैं, बहुत बढ़िया है, व्यस्त रहिएगा। मित्रों, आप तैयारी तो कर रहे हैं, लेकिन तैयारी का जो मेन मोटो है वो आपको परीक्षा क्रैक करना है, और परीक्षा क्रैक करने के लिए आपको ये समझना होगा कि परीक्षा का पैटर्न क्या है। परीक्षा के पैटर्न के आधार पर हमने कई मॉडल पेपर और टेस्ट पेपर सॉल्व करवाए हैं। तो आज की जो ये क्लास होगी इसमें भी हम एक 125 प्रश्नों का मॉडल पेपर लेने वाले हैं जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस का रहने वाला है। आप अपना ओ एम आर शीट अपने साथ रखिएगा, ऑप्टिकल मार्क रीडर वाली शीट जो चार विकल्पों वाली रहती है, इस पे अपना गोला भरते हुए चलिएगा। लास्ट में आपको बताना है कि आपका स्कोर क्या रहा। प्रश्नों की संख्या 125 है, बहुत चुनिंदा प्रश्नों को लिया गया है। आज डेट है 28 अक्टूबर 2024 और हम 28 अक्टूबर को कौन सी क्लास करने चल रहे हैं मित्रों? 125 प्रश्नों की एक सुंदर और अच्छी अभ्यास श्रृंखला। तो देरी न करते हुए क्लास की तरफ चलें। एक छोटी सी लाइन से स्टार्ट करेंगे। आंधियां हसरत से अपना शर पटकती रह गईं, बच गए वो पेड़ जिनमें था हुनर झुकने का। तो हुनरमंद रहेंगे मित्रों, कितनी भी तेज आंधी क्यों ना आए आपको नहीं हटा सकती, आपको नहीं डगा सकती। तो इन्हीं बातों के साथ आइए क्लास स्टार्ट करते हैं। पे ये रहा, कह रहा है 8 फरवरी 2019 को राज्य ललित कला अकादमी ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया? 2019 की बात हो रही है, पचपनवा, अट्ठावनवा, छप्पनवा या फिर उनसठवां। आपसे पूछा गया 8 फरवरी 2019 को राज्य ललित कला अकादमी यूपी अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाता है? तो 56, कौन? छप्पनवा। आगे बढ़ा जाए, अगला क्वेश्चन आ रहा है दो नंबर क्वेश्चन से आपसे कह रहा है भारत कला भवन वाराणसी में प्रदर्शित बौद्ध सचित्र ग्रंथ है प्रज्ञापारमिता। प्रज्ञापारमिता का चित्रण किस शासक के शासनकाल में हुआ था? नाम रामपाल का दिया गया, गोपाल का दिया गया, गोविंदपाल का दिया गया और धर्मपाल का नाम दे दिया गया। प्रज्ञापारमिता के बारे में पूछा गया कि ये भारत कला भवन में फाइनली प्रदर्शित हुई है और सचित्र ग्रंथ है, किसके टाइम पे बनती है? तो गोविंद पाल उस टाइम राजा हुआ करते हैं। राइट आंसर जो बनेगा वो बी के साथ बनेगा मित्रों, B is the right answer लगा लो। आगे तीन नंबर क्वेश्चन आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। आधुनिक बंगाल शैली के उन्नायक थे, यानी आधुनिक बंगाल शैली के प्रेरणा थे, आगे ले जाने वाले थे, प्रचारक थे। नाम दिया गया अवनींद्रनाथ टैगोर थे, रविन्द्रनाथ टैगोर थे, गगनेंद्रनाथ टैगोर थे या फिर राजा रवि वर्मा थे।
आपसे आधुनिक बंगाल शैली का उन्नायक पूछे, आपसे बंगाल शैली का प्रणेता पूछे, आपसे बंगाल शैली का प्रचारक पूछे, या फिर आपसे बंगाल शैली का संस्थापक पूछे। नाम एक ही लगाइएगा मित्रों, ये नाम अवनींद्र नाथ टैगोर का होगा, तो आपको सही जवाब अवनी बाबू के साथ लगाना पड़ेगा। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन चार नंबर आएगा। आपसे कह रहा है विख्यात कला मर्मज्ञ तथा कलाविद पद्म विभूषण राय कृष्ण दास के संग्रहालय के संस्थापक थे। आपसे राय कृष्ण दास के बारे में पूछा गया है कि वो भारत भवन भोपाल के संस्थापक रहे हैं, या भारत कला भवन वाराणसी के संस्थापक रहे हैं, या फिर लखनऊ कला विद्यालय के संस्थापक रहे हैं, या फिर शांति निकेतन कला भवन के संस्थापक रहे हैं। रायकृष्ण दास के बारे में अगर देखा जाए मित्रों तो वो संस्थापक रूप में जिस संग्रहालय के निकलेंगे उनका नाम भारत कला भवन होता है, जो वाराणसी में स्थित है। तो राइट आंसर आपको यहाँ बी के साथ लगाना है, B is the right answer बना लेना है। आगे चला जाएगा, अगला क्वेश्चन पांच नंबर आता है, प्रश्न संख्या पांच की बात आती है तो आपसे कह रहा है सूर्य को समर्पित मंदिर है, नाम कोणार्क का मंदिर है, एलिफेंटा है, दिलवाड़ा है या फिर एलोरा है। सूर्य को समर्पित मंदिर है पूछा गया। अगर सूर्य को समर्पित मंदिर पूछा जा रहा है तो राइट आंसर कोणार्क देना पड़ रहा है, राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाना पड़ रहा है, A is the right answer बनाना पड़ रहा है। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन छह नंबर आता है, चोल काल में अधिक निर्मित हुई क्या? धातु मूर्तियां ज्यादा बनी, पाषाण मूर्तियां ज्यादा बनी, मिट्टी की मूर्तियां ज्यादा बनी या फिर तीनों टाइप की मूर्तियां ज्यादा बनी? चोल काल की बात हो रही है, चोल काल में जो ज्यादा बना है वो धातु वाली मूर्ति ज्यादा बना है, तो राइट आंसर आपको फर्स्ट के साथ लगाना पड़ेगा मित्रों, A is the right answer लगाइएगा। अगला क्वेश्चन सात नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। अगर हम प्रश्न संख्या सात की बात करते हैं तो कह रहा है एशिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय संग्रहालय कौन सा है? एशिया का सबसे बड़ा विश्वविद्यालय संग्रहालय कौन सा है? नाम भारत भवन भोपाल का है, भारत कला भवन वाराणसी का है, शांति निकेतन कला परिषद बोलपुर का है और कला निकेतन कोल्हापुर का नाम दे दिया गया। एशिया का सबसे बड़ा है विश्वविद्यालय संग्रहालय है, उसका नाम क्या होगा मित्रों? तो भारत का कला भवन संग्रहालय जो फाइनली वाराणसी में स्थित है। राइट आंसर बी के साथ लगाना, B is the right answer बना लेना। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन आएगा अपना आठ नंबर क्वेश्चन अपनी स्क्रीन पे है, कह रहा है स्टुअर्ट गार्डेनर संग्रहालय कहाँ स्थित है? स्टुअर्ट गार्डेनर संग्रहालय क्या बोस्टन में है, पेरिस में है, लंदन में है या फिर बीजिंग में है? स्टुअर्ट गार्डेनर संग्रहालय की अगर बात करते हैं मित्रों तो ये संग्रहालय आपके बोस्टन में है। राइट आंसर जो लगाइएगा वो फर्स्ट के साथ लगाइएगा। आगे चला जाएगा, अगला क्वेश्चन नौ नंबर आता है, पूछा जा रहा है हाथी दांत की अद्भुत कला दिखाई देती है।
हाथी दांत की अद्भुत कला दिखाई देती है मीनाक्षी मंदिर में, वेंकटेश्वर मंदिर में, सीतारंगम मंदिर में या फिर सरस्वती मंदिर में। हाथी दांत की अद्भुत कला दिखाई देती है तो हाथी दांत की अद्भुत कला आपको मीनाक्षी मंदिर में देखने को मिलेगी। राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगाइएगा। अगला क्वेश्चन दस नंबर आएगा। पूछा गया अजंता की सर्वाधिक प्रतिलिपियां कहां सुरक्षित हैं? नाम राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली का है, राष्ट्रीय आधुनिक कला दीर्घा नई दिल्ली का है, खुदा बकश पुस्तकालय बांकीपुर का है और प्रिंस ऑफ वेल्थ संग्रहालय मुंबई का नाम दे दिया गया। अजंता की मैक्सिमम प्रतिलिपियां कहाँ हैं, ज़्यादा प्रतिलिपियां कहाँ सुरक्षित हैं? तो अजंता की बात कर रहा है। अजंता जो बौद्ध धर्म से संबंधित है, तीस गुफाएं हैं, उसका maximum data Prince of Wealth museum Mumbai में है। तो राइट आंसर्स बम्बई के साथ लगाइएगा। D is the right answers मित्रों बनाइएगा। आगे चला जाए। अगला क्वेश्चन ग्यारह नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे कह रहा है ग्यारहपुर से प्राप्त याक्षी की मूर्ति किस संग्रहालय में है? नाम पटना संग्रहालय का है, मथुरा संग्रहालय का है, ग्वालियर संग्रहालय का है और सारनाथ संग्रहालय का नाम दे दिया गया। आपसे कह रहा है ग्यारसपुर से प्राप्त याक्षी की मूर्ति कौन से संग्रहालय से है? तो याक्षी की मूर्ति की अगर बात करते हैं, ग्वालियर संग्रहालय आंसर्स बनता है। राइट आंसर्स मित्रों आपको सी के साथ लगाना पड़ता है। आगे चला जाएगा। अगला क्वेश्चन ट्वेल्व नंबर आता है। पूछा गया अशोक के सिंह स्तंभ के शीर्ष में सिंहों की संख्या है। अशोक का जो सिंह स्तंभ है मित्रों, उसमें पूछा गया ऊपर जो शेर हैं उनकी संख्या क्या चार है, पांच है, तीन है या फिर दो है? कितने सिंह दिखाई देते हैं? तो वहां सिंहों की संख्या आप देखिएगा चार देखने को मिलेंगे। राइट आंसर्स फर्स्ट के साथ लगाइएगा, A is the right answers बनाइएगा। आगे चला जाएगा। थर्टीन नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। अशोककालीन सिंह स्तंभ स्थित है। अशोककालीन सिंह स्तंभ यहाँ स्थित है, फिर वही पूछ लिया गया, चार के साथ लगा लो भाई, आप जानते हो सारनाथ में स्थित है। कहाँ पे है? सारनाथ में स्थित है। लेकिन अब क्वेश्चन गलती से टाइप है तो उसके लिए आप चार लगा लीजिएगा, सिंह की संख्या ही समझ लो, ये क्वेश्चंस रहा। अगला क्वेश्चन फोर्टीन नंबर चलता है, आपसे क्या कह रहा है? चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है इंटैग्लियो पद्धतियां कौन सी हैं? नाम वुडकट और प्लेनोग्राफी का है, <clears throat> नाम ड्राई पॉइंट और एक्वांटेंट का है, नाम एचिंग और सेरीग्राफी का भी है और कैलियोग्राफी मेजेंटो टिंट का नाम दे दिया गया है। आपसे इंटैग्लियो पद्धति के बारे में पूछा गया, इंटैग्लियो पद्धतियां हैं, नाम ड्राई पॉइंट और एक्वांटेड के साथ लगाइएगा, बी के साथ आप सही जवाब बना लीजिएगा। B is the right answers बनता है मित्रों। अगला क्वेश्चन आता है, पंद्रह नंबर क्वेश्चन से अकादमिक शैली का चित्रकार कौन था? नाम श्रीधर महापात्रा का है, रघुनाथ महापात्रा का है, सुखवीर श्रृंगल का है और नित्यानंद महापात्रा का नाम दे दिया गया। अकादमिक शैली का चित्रकार कौन था? तो अकादमिक शैली की अगर हम चित्रकार की बात करते हैं, श्रीधर महापात्रा सही जवाब बनता है। ए के साथ हम राइट आंसर्स लगाते हैं। First is the right answers बनाते हैं। आगे चलेंगे, सोलह नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है Piero della Francesca. Piero della Francesca dot dot का एक इटली का चित्रकार था। नाम गोथिक काल का है, मध्ययुगीन काल का है, प्रारंभिक पुनर्जागरण टाइम का है और रोकोको अवधि का दे दिया गया। प्योरो डेला फ्रांसिस्का, आपसे पूछा गया प्योरो डेला फ्रांसिस्का। मित्रों अगर संबंध पूछा जाए तो प्रारंभिक पुनर्जागरण काल आंसर्स बनता है, बी के साथ हमें राइट आंसर्स लगाना पड़ जाता है। B is the right answers लगाएंगे। अगला क्वेश्चन अपना आएगा सत्रह नंबर क्वेश्चन है मित्रों, आपसे क्या कह रहा है? आपसे कह रहा है पुनर्जागरण क्रांति। पुनर्जागरण क्रांति के कलाकारों में मिसेचियो हैं, लियोनार्डो दा विंची हैं, माइकल एंजेलो हैं और जॉर्जियोन हैं। इनके सृजन में किस कला शैली की पुनरावृत्ति है? कौन सी कला शैली दोहराई जाती है, पुनरावृत्ति होती है? तो मिस्र और मेसोपोटामिया की पुनरावृत्ति होती है, प्रारंभिक ईसाई और गोथिक शैली की पुनरावृत्ति होती है, शास्त्रीय और गोथिक शैली की पुनरावृत्ति होती है, या फिर बरोक और रोकोको की पुनरावृत्ति होती है। तो पुनर्जागरण क्रांति के कलाकारों के द्वारा जो फाइनली कला शैली का पुनरावृत्ति होता है वो शास्त्रीय और गोथिक है। राइट आंसर्स आप सी के साथ बनाइएगा मित्रों। C is the right answers बैठ रहा है। आगे चला जाएगा आपका क्वेश्चन 18 नंबर है, पूछा गया उत्तर पुनर्जागरण कला का समय था। उत्तर पुनर्जागरण कला का समय था 1425 से 1500 ईस्वी, सोलहवीं सदी का अंत, 15 से 1530 ईस्वी या फिर 19वीं सदी। आपसे उत्तर पुनर्जागरण के बारे में पूछा गया तो सोलहवीं सदी का अंत आंसर्स बनेगा। सी के साथ आपको यहाँ पे आंसर्स लगा लेना है। C is the right answers बना लेना है। 19 नंबर क्वेश्चन है, प्रिंट मेकिंग में गाढ़ेपन यानी विस्कोसिटी की प्रक्रिया हेतु ब्लॉक की किस प्रकार की सतह की आवश्यकता होती है? नाम वुडन का है, रबड़ का है, मेटल का है और स्टोन का नाम दे दिया गया। प्रिंटिंग मेकिंग में गाढ़ेपन की प्रक्रिया हेतु ब्लॉक की किस प्रकार की सतह की आवश्यकता हो जाती है? तो सतह वहां मेटल की रहेगी मित्रों, मेटल। राइट आंसर सी के साथ लगाना, C is the right answer बना लेना। आगे 20 नंबर क्वेश्चन से कह रहा अप्पू प्रतीक प्रतिनिधित्व करता है। नाम अप्पू घर का है, ओलंपिक खेल का है, जर्मन सर्कस का है या फिर एशियाई खेल का है। अप्पू प्रतीक प्रतिनिधित्व करता था, तो अप्पू प्रतीक जो है वो एशियाई खेलों का प्रतिनिधित्व करता था। राइट आंसर आपको डी के साथ देना पड़ेगा, D is the right answer finally लगाना पड़ जाएगा। आगे चलेंगे 21 नंबर क्वेश्चन से, एक गतिशील बिंदु के अंतहीन प्रयोग को कहते हैं, रेखा कहते हैं, पोत कहते हैं, आकार कहते हैं या फिर स्केच कहते हैं। एक गतिशील बिंदु के अंतहीन प्रयोग को हम क्या नाम दे पाते हैं? तो एक गतिशील बिंदु है, ऐसे बिंदु ही आगे बढ़ता जा रहा है। अब बिंदु अगर ज़्यादा पास पास होगा तो वो रेखा बन जाएगी मित्रों। तो राइट आंसर से रेखा की परिभाषा है, सही जवाब हमें फर्स्ट के साथ लगाना है। A is the right answer लगाओ। 22 नंबर क्वेश्चंस पे चलते हैं। आपसे कह रहा है बर एक प्रभाव है जो निम्नलिखित में से किस पर पड़ता है। बर एक प्रभाव है काष्ठ का, कैनवास का, धातु का या फिर स्टोन का। बर एक प्रभाव है जो निम्नलिखित में से किस पर पड़ता है? तो बर एक प्रभाव है जो प्रभाव डालता है धातु पर। तो राइट आंसर धातु देना, B is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन तेईस नंबर आएगा। पूछा गया एनिमेशन को सजीव बनाने के लिए कितने चित्र प्रति सेकंड रिकॉर्ड किया जाता है? नाम 26 का है, 28 का है, 24 का है और 22 का है। मित्रों बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन इस क्वेश्चन में रहा है, क्योंकि कई बार आंसर 28 बन जाता है, कई बार आंसर 24 बन जाता है, बहुत बार तो 22 भी बना है, बहुत बार तो 20 भी बना है। तो ये थोड़ा जटिल क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चंस अगर बाहर हो जाएं तो ज़्यादा बढ़िया है। फिलहाल यहाँ हम बी के साथ आंसर्स लगाते हैं, लेकिन कई बार हमने 28 और 22 को भी पढ़ा है, लगाया है, आंसर समझा है। यहाँ सही जवाब हम बी के साथ लगा ले रहे हैं, लेकिन आगे ऐसे क्वेश्चंस अगर ना आए तो ज़्यादा बढ़िया है, और अगर आए तो एकदम फैक्ट्स आंसर्स के साथ हैं तो ज़्यादा बढ़िया होता है। अगला क्वेश्चन 24 नंबर है। इनमें से कौन मूर्तिकार है? नाम रामकिंकर वैज का है, अनुपम सूद का है, एम एफ हुसैन का है और रणवीर सिंह बिष्ट का नाम दिया गया। आपसे कह रहा है इनमें से कौन मूर्तिकार है। अब अगर आप समसामयिक कलाकार अच्छे ढंग से पढ़े हो तो आप बता पाओगे कौन चित्रकार है, कौन मूर्तिकार है। इसमें से रामकिंकर वैज आंसर्स लगाओ, फर्स्ट के साथ आप आंसर्स बनाओ। अगला क्वेश्चन 25 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। कह रहा है the life of a virgin, the life of a virgin क्या है? चित्रकला है, वुडकट है, भित्तीय चित्र है या फिर मूर्तिकला है। The life of a virgin की अगर बात हो रही है तो ये वुडकट रचना है। राइट आंसर सी के साथ लगाइएगा मित्रों, C is the right answer बना लीजिएगा। आगे चला जाएगा। 26 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कोनते का प्रयोग किस में किया जाता है? कोनते का प्रयोग किस में किया जाता है? चित्रकला में, लिथोग्राफी में, धातु की ढलाई में या फिर पोस्टर में। कोनते का प्रयोग किस में किया जाता है? अगर कोनते के प्रयोग की बात आती है, लिथोग्राफी आंसर्स बनता है। सही जवाब सी के साथ लगाना पड़ता है, C is the right answers लगाते हैं। आगे चलते हैं, 27 नंबर क्वेश्चन है। आपसे कह रहा है विचारक हुम, हुम किस राष्ट्र के थे? नाम इटली का है, ब्रिटेन का है, जर्मनी का है और ग्रीक का नाम दिया गया। विचारक हुम के बारे में पूछा गया। अगर हुम का देश पूछा जाता है तो ब्रिटेन के साथ आंसर्स बनता है, सी के साथ आंसर्स लगाना पड़ता है। आगे चला जाए 28 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे कह रहा है मित्रों, डिजाइन में पूर्ण रंग पुनर्प्रकृति फुल पावर रिप्रोडक्शंस। तो आपसे कह रहा है कि डिजाइन में पूर्ण रंग पुनः प्रतिकृति यानी दोबारा से आप उसमें भरो रंग को, इसके लिए मुख्य पिगमेंट्स कौन सा है। तो मित्रों देखो, डिजाइन में अगर हमें पूर्ण रूप में रंग भरना है, गुलाब हमने बनाया है तो गुलाब में पत्ती किस कलर की होगी, डाल किस कलर की होगी, फाइनली गुलाब का जो फूल है वो कौन से कलर का होगा। तो ये एनिमेशन पूर्ण रंग पुनः प्रतिकृति होता है और ये सियान मेजेंटा और येलो से बनेगा, रेड ग्रीन और ब्लू से बनेगा, ब्राउन ब्लैक और ब्लू से बनेगा, या फिर ऑरेंज इंडिगो और वायलेट से बन जाएगा। आपको बताना है किससे बनेगा। तो डिजाइन में अगर हमें पूर्ण रूप में रंग की पुनर्कृति करनी है मित्रों, तो उसके लिए फाइनली सियान मेजेंटा और येलो सही जवाब बनेगा। ए के साथ राइट आंसर्स लगाना पड़ जाएगा। अगला क्वेश्चन 29 नंबर है, अश्व किसका वाहन है? नाम यम का है, इंद्र का है, वरुण का है और वायु का है। अश्व किसका वाहन है? तो अश्व वायु का वाहन है। सही जवाब डी के साथ लगाना। अगला क्वेश्चन 30 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पिकासो का प्रसिद्ध चित्र है, लास्ट सपर है, सनफ्लावर है, ग्वेर्निका है या फिर बर्थ ऑफ वीनस है। पिकासो का अगर प्रसिद्ध चित्र आपसे पूछा जा रहा है तो आप ग्वेर्निका के साथ आंसर्स लगाओ, बी के साथ सही जवाब बना लो मित्रों, B is the right answers लगा लो। अगला क्वेश्चन 31 नंबर आएगा, पूछा गया सिगरिया की गुफाएं किस देश में हैं? नाम भारत का है, श्रीलंका का है, नेपाल और पाकिस्तान का नाम दे दिया गया। सिगरिया की गुफाएं किस देश में है आपसे पूछा गया। अगर सिगरिया पूछा जाए कहाँ पे है तो आपको श्रीलंका याद रखना होगा। भारत का ये नीचे वाला देश जो पड़ोसी देश है ये श्रीलंका में सिगरिया है। सही जवाब सी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन 32 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया रामपुरवा बुल कैपिटल कहाँ स्थित है? रामपुरवा बुल कैपिटल क्या राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली में स्थित है, सारनाथ संग्रहालय उत्तर प्रदेश में है, राष्ट्रीय भवन नई दिल्ली में है या फिर पटना संग्रहालय बिहार में है? रामपुरवा बुल कैपिटल कहाँ स्थित है? रामपुरवा अगर बुल कैपिटल की हम बात करते हैं तो आपका राष्ट्रीय भवन नई दिल्ली आंसर्स बनता है। सी के साथ हमें सही जवाब लगाना पड़ता है। C is the right answers लगाएंगे। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन 33 नंबर आएगा। पूछा गया फाववाद का सबसे प्रमुख चित्रकार कौन था? नाम सेंजा का दिया गया, गोया का दिया गया, पिकासो और मातिस का नाम है। फाववाद का सबसे प्रमुख चित्रकार कौन था? अगर फाववाद का सबसे प्रमुख चित्रकार पूछा जा रहा है तो नाम मातिस के साथ बैठेगा, सही जवाब डी के साथ लग जाएगा। तो D is the right answer हम बना लेंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन 34 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा।
चौंतीस नंबर क्वेश्चंस आपसे क्या कह रहा है मित्रों? आपसे कह रहा है धन्य लोक निम्नलिखित में से किसके द्वारा रचित है? हर्ष के द्वारा, भरत मुनि के द्वारा, आनंद वर्धन के द्वारा या फिर नंदलाल बोस के द्वारा। धन्य लोक के बारे में पूछा गया। धन्य लोक निम्नलिखित में से किसके द्वारा रचित है? ध्वन्य लोक की अगर बात आती है, आनंदवर्धन राइट आंसर्स हैं, सही जवाब बी के साथ लगाना है, B is the right answers बना लेना है। अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर है आपकी स्क्रीन पे, कह रहा है सवाई मानसिंह द्वारा बनाया गया जंतर मंतर है, जयपुर में है, हैदराबाद में है, पटना में है या फिर बड़ौदा में है। सवाई मानसिंह द्वारा बनाया गया जंतर मंतर कहाँ है मित्रों? अगर जंतर मंतर के लोकेशन की बात आए तो जयपुर आंसर्स लगाइएगा, फर्स्ट के साथ आंसर्स बनाइएगा। अगला क्वेश्चन थर्टी सिक्स नंबर आएगा, आपसे कह रहा है पुस्तक है किशनगढ़ पेंटिंग, इसके लेखक हैं डब्ल्यू जी आर्चर हैं, ई डिकनसन हैं, एम एस रंधावा हैं और एस पिगोट का नाम दे दिया गया है। पुस्तक किशनगढ़ पेंटिंग के बारे में पूछा गया। अगर आपसे किशनगढ़ पेंटिंग का राइटर पूछा जा रहा है तो ई डिकनसन आंसर्स होना चाहिए, राइट आंसर्स आपको बी के साथ लगाना चाहिए, B is the right answers बनाना चाहिए। अगला क्वेश्चन थर्टी सेवन नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। आपसे कह रहा है मित्रों डांसिंग गर्ल, डांसिंग गर्ल नामक मूर्ति किस संग्रहालय में स्थित है? नाम राष्ट्रीय संग्रहालय कराची का है, ब्रिटिश संग्रहालय लंदन का है, राष्ट्रीय संग्रहालय न्यू दिल्ली का है और भारतीय संग्रहालय कोलकाता का नाम दिया गया। डांसिंग गर्ल के बारे में पूछा गया। अगर डांसिंग गर्ल हम बात करते हैं तो राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली आंसर्स बनता है, सी के साथ सही जवाब लगाना पड़ जाता है, C is the right answers लगा लेते हैं। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन थर्टी एट नंबर है। आपसे कह रहा है डॉक्टर ज्योतिष जोशी संपादक थे, कला दीर्घा के थे, ललित कला के थे, समकालीन कला के थे या फिर कला त्रैमासिक के थे। आपसे पूछा गया डॉक्टर ज्योतिष जोशी संपादक रहे हैं। अब संपादक की अगर बात आएगी तो कला में एक पत्रिका छपती, वो आपकी समकालीन कला होती है, तो उसके संपादक रहे। राइट आंसर्स बी के साथ लगाना। अगला क्वेश्चन थर्टी नाइन नंबर सॉल्व होगा। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चंस की अगर बात करते हैं तो कह रहा है अति यथार्थवाद का घोषणा पत्र लिखा था आंद्रे ब्रेटन ने, मैक्स अर्नेस्ट ने, सेल्वाडोर डाली ने या फिर जान मीरो ने। आपसे अति यथार्थवाद का घोषणा पत्र पूछा गया कौन लिखता है, तो अति यथार्थवाद का जो घोषणा पत्र लिखा जाता है वो आंद्रे ब्रेटन के द्वारा लिखा जाता है। राइट आंसर आंद्रे ब्रेटन बनेगा, फर्स्ट के साथ आंसर्स लगाना पड़ेगा। आगे चला जाए तो 40 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, कह रहा है पाप कलाकार एंडी वारहोल ने किसका प्रयोग किया था?
नाम ओलियोग्राफ्स का है, शेरीग्राफ का है, कैलोग्राफ का है और लिथोग्राफ्स का है। पॉप कलाकार हैं एंडी वारहोल ने किसका प्रयोग किया है? अगर एंडी वारहोल के प्रयोग की बात आती है तो शेरीग्राफ आंसर्स बनता है। सी के साथ हम सही जवाब लगाते हैं, C is the right answers बनाते हैं। अगला क्वेश्चन इकतालीस नंबर है, मार्ग पत्रिका का संपादक कौन था? नाम सौमित्र मोहन का है, आनंद कृष्ण का है, विनोद भारद्वाज का है और मुल्क राज आनंद का नाम दे दिया गया। मार्ग पत्रिका का संपादक कौन था आपसे पूछा गया है। अगर मार्ग पत्रिका के संपादक की बात आएगी तो मुल्क राज आनंद सही जवाब बनेगा। डी के साथ हम सही जवाब लगाएंगे, D is the right answer बनाएंगे। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन लाएंगे, बयालीस नंबर होगा। आपसे कह रहा है भारतीय मूर्तिकला नागरी प्रचारणी सभा काशी के लेखक कौन है? नाम कल्याण कृष्ण का है, कंवल कृष्ण का है, आनंद कृष्ण का है और राय कृष्ण दास का नाम दे दिया गया। भारतीय मूर्तिकला के लेखक कौन है? अगर भारतीय मूर्तिकला के लेखक की बात आएगी तो राय कृष्ण दास आंसर्स बनेगा। डी के साथ सही जवाब लग जाएगा, D is the right answers बनेगा। अगला क्वेश्चन तैंतालीस नंबर आता है, पूछा गया अमूर्त कला का प्रथम घोषणा पत्र किस वर्ष में प्रस्तुत किया? नाम 1912 का है, 1914 का है, 1910 का है और 1916 का नाम दिया गया। अमूर्त कला का प्रथम घोषणा पत्र किस वर्ष प्रस्तुत होता है? तो अमूर्त कला का पहला जो घोषणा पत्र है 1910 में फाइनली ये आपका प्रस्तुत होता है। सही जवाब हम बी के साथ लगाते हैं, B is the right answers बनाते हैं। आगे चलेंगे, चवालीस नंबर क्वेश्चन आएगा, कह रहा है निम्नलिखित में से किस शासक द्वारा गैंग कोण चोलपुरम मंदिर का निर्माण किया गया था? नाम राज राजा चोल का है, परांतक फर्स्ट का है, राजेंद्र चोल फर्स्ट का है और आदित्य फर्स्ट का नाम दे दिया गया। निम्नलिखित में से किस शासक द्वारा गैंगोकोड़ चोलपुरम मंदिर का निर्माण करवाया गया था? मंदिर बनवाने का जो काम है इसमें से जो गैंगेकोड़ वाला है ये फाइनली राजेंद्र चोल प्रथम के द्वारा बनवाया गया। तो राइट आंसर हम बी के साथ लगाएंगे, B is the right answer बनाएंगे। अगला क्वेश्चन पैंतालीस नंबर है, माइकल एंजेलो का जन्म हुआ था, नाम फ्रांस का है, युगोस्लाविया का है, इटली का है और बोलीविया का नाम आपकी स्क्रीन पे है। माइकल एंजेलो का जन्म आपसे पूछा गया। अगर माइकल एंजेलो का जन्म पूछा जा रहा है तो राइट आंसर इटली बन रहा है मित्रों, B is the right answer आपको लगाना पड़ रहा है। आगे चला जाएगा, 46 नंबर क्वेश्चन है, राजस्थान का प्राचीन और प्रारंभिक रागमाला चित्रण कौन सा है? नाम चांडो रागमाला का है, गीत गोविंद का है, चुनार रागमाला का है और परिवर्ती बूंदी रागमाला का नाम दे दिया गया। राजस्थान का प्राचीन और प्रारंभिक रागमाला चित्रण कौन सा है? तो राजस्थान का पुराना भी है और प्रारंभिक भी है, वो रागमाला चित्रण चुनार रागमाला है मित्रों। राइट आंसर चुनार रागमाला लगाओ, बी के साथ सही जवाब बनाओ, B is the right answer लगा लो। अगला क्वेश्चन आएगा, 47 नंबर है, कह रहा है एक काले और सफेद रंग के चित्र को कहा जा सकता है।
छपाई कहते हैं, एक रंग का कहते हैं, स्थानीय रंग कहते हैं या फिर एकालाप कहते हैं। एक काले और सफ़ेद रंग के चित्र को क्या कहा जा सकता है? तो उसके लिए एक रंग का है ऐसा कहा जा सकता है। सही जवाब जो है वो सी के साथ बनेगा, C is the right answer लगेगा। आगे चलें, अगला क्वेश्चन आपका 48 नंबर है, आपकी स्क्रीन पे है। आपसे कह रहा है lives of the most excellence painters और उसके साथ इस स्कल्प्टर्स एंड आर्किटेक्चर्स के लेखक कौन है? आपसे पूछा गया है। विंसेंट वॉन गॉग का नाम है, ई एच ग्रोमविच का नाम है, गुस्ताव कुर्वे का नाम है और जॉर्जियो वसारी का नाम दे दिया गया। आपसे lives of the most excellence painters की बात करें या फिर स्कल्प्टर्स एंड आर्किटेक्चर्स की बात करें तो फाइनली जो राइटर हैं वो जॉर्जियो वसारी हैं। राइट आंसर सी के साथ बैठेगा, C is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन उनचास नंबर आएगा। आपसे कह रहा है गुस्ताव कुर्वे का जन्म कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में हुआ, ग्रीस में हुआ, हॉलैंड में हुआ या फिर फ्रांस में हुआ? गुस्ताव कुर्वे का जन्म कहाँ हुआ मित्रों? तो सही जवाब फ्रांस बनता है, इसलिए राइट आंसर डी के साथ लगाते हैं। पचास नंबर क्वेश्चंस पे चला जाता है। कह रहा है प्रयाग शुक्ल किस पत्रिका के संपादक थे? नाम रंग प्रसंग का है, कला दीर्घा का है, कला वार्ता और कला प्रयोजन का नाम दिया गया। प्रयाग शुक्ल के बारे में पूछा गया, रंग प्रसंग आंसर्स बनता है तो फर्स्ट के साथ सही जवाब लगाइएगा। अगला क्वेश्चन 51 नंबर आएगा। आपसे कह रहा है सांची स्तूप किस लिपि में संदेश खुदा हुआ होता है? तो सांची स्तूप में फाइनली कौन सी लिपि में संदेश खुदा हुआ है? नाम ब्राह्मी लिपि का है, कीलाक्षर का है, देवनागरी का है और खरोष्ठी का नाम दे दिया गया। सांची स्तूप पर कौन सी लिपि में संदेश खुदा हुआ है मित्रों? तो संदेश ब्राह्मी लिपि में है। राइट आंसर हम फर्स्ट के साथ लगाएंगे, A is the right answer बनाएंगे। आगे चलते हैं, सल्वाडोर डाली का जन्म किस देश में हुआ था? नाम इंग्लैंड का है, इटली का है, जर्मनी का है और स्पेन का नाम दिया गया। सल्वाडोर डाली का जन्म जो है वो कौन से देश में हुआ था? जब देश की बात आए तो स्पेन के साथ आंसर्स लगाओ, डी के साथ आप सही जवाब बना लो। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आता है 53 नंबर क्वेश्चन से कह रहा है दक्षिण भारत की परंपरागत मंदिर मूर्तिकला विशेष करके कवच कवर से प्रभावित होने वाले मूर्तिकार कौन है? तो कवच कवर से प्रभावित होने वाले हिरणमय राय चौधरी हैं, पीवी जानकी रमन हैं, एक्का यादागिरी राव हैं या फिर दिलीप शाह हैं। दक्षिण भारत की परंपरा है मूर्तिकला से विशेष करके कवच कवर से वो प्रभावित होते हैं, उनका नाम पीवी जानकी रमन होता है। तो right answer C V Janaki Raman देना पड़ेगा, बी के साथ आपको राइट आंसर बनाना पड़ेगा।
आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन चौवन नंबर है, पूछा गया श्रीलाल शुक्ल डाटा डाट के लेखक हैं, नाम गबन का है, सुहाग के नुपुर का है, रा-, राग दरबारी का है और गुजिश्ता लखनऊ का नाम दिया गया। श्रीलाल शुक्ल किसके राइटर हैं? तो मित्रों चारों ऑप्शंस पढ़ने के बाद आप राग दरबारी के साथ आंसर्स देंगे, B is the right answers finally यहाँ पे लगाएंगे। सही जवाब बी के साथ बनाइएगा। अगला क्वेश्चन पचपन नंबर आएगा, आपकी स्क्रीन पे है, बृहद कला कोश के लेखक हैं ज्योतिष जोशी हैं, रूप नारायण बाथम हैं, शेखर सेन हैं या फिर विनोद भारद्वाज हैं। बृहद कला कोश के लेखक कौन है आपसे पूछा गया। अगर बृहद कला कोश के राइटर का नाम पूछा जा रहा है तो विनोद भारद्वाज आंसर्स बनता है। राइट आंसर्स आपको डी के साथ लगाना पड़ता है। D is the right answers लगाइएगा। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन आएगा 56 नंबर है, वायरल विज्ञापन का आशय है। वायरल विज्ञापन का आशय है इंटरनेट का उपयोग करके तैयार किया गया विज्ञापन रूप, या फिर जातिवादी और लिंगभेदी विज्ञापन, या फिर विज्ञापन में महिलाओं को और अधिक अधिकारिता देने वाला विज्ञापन, या फिर विज्ञापन व्यवहार में लिंग और जातीयता। आपसे वायरल विज्ञापन के बारे में पूछा गया तो इंटरनेट का उपयोग करके जो तैयार किया जाता है विज्ञापन रूप, वो वायरल विज्ञापन है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाओ, A is the right answers बनाओ। आगे चला जाएगा तो अगला क्वेश्चंस क्या आता है मित्रों, 57 नंबर क्वेश्चंस आता है। कह रहा है राय कृष्णदास संबंधित थे, नाम सिनेमा का है, न्यू मीडिया ऑफ आर्ट्स का है, वास्तुकला का है और कला इतिहास का नाम दे दिया गया। राय कृष्णदास संबंधित थे, राय कृष्णदास संबंधित थे। आपसे पूछा गया राय कृष्णदास किससे संबंधित थे, तो मित्रों कला इतिहास से इनका संबंध है। सही जवाब डी के साथ लगेगा, D is the right answers बनेगा। अगला क्वेश्चन 58 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। द अम्ब्रेलाज है, जापान यूएसए है, निम्नलिखित में से किसकी कलाकृति है? नाम रुमाना हुसैन का है, क्रिस्टो का है, पीत पाल सचदेव लाडी का है और सेबा छाची का नाम दे दिया गया। The umbrellas की बात हो रही है, जापान यूएसए की बात हो रही है, ये किसकी कलाकृतियां हैं मित्रों? तो ये कलाकृतियां आपकी क्रिस्टो की हैं। किसकी हैं? क्रिस्टो की हैं। तो राइट आंसर्स हम बी के साथ लगाएंगे, B is the right answers बनाएंगे। आगे चलेंगे, 59 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है। रेमंड ड्यूसोविरलो की हॉर्स शीर्षक मूर्ति किससे बनी हुई है? हॉर्स शीर्षक मूर्ति स्टील की है, ग्रेनाइट की है, कांसा की है या फिर मार्बल की है? रेमंड ड्यूसोविरलो की हॉर्स शीर्षक की जो मूर्ति है मित्रों ये कांसा में बनी हुई है। तो राइट आंसर कांसा लगाइएगा, B is the right answer finally बनाइएगा।
आगे चला जाएगा, अगला क्वेश्चन साठ नंबर आता है। पूछा गया ए फोर कागज का वास्तविक माप क्या है? नाम दो सौ दस गुणे दो सौ सत्तानवे मिमी का है, दो सौ सत्तानवे गुणे चार सौ बीस मिमी का है, दो सौ दस गुणे दो सौ सत्तासी मिमी का है या फिर दो सौ अट्ठाईस गुणे दो सौ सत्तासी मिमी का है। ए फोर कागज का जो वास्तविक माप आता है मित्रों वो आपका दो सौ दस गुणे दो सौ सत्तानवे मिमी है। तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ बैठता है, A is the right answer बनता है। आगे चला जाए, अगला क्वेश्चन 61 नंबर आता है। आपसे पूछा गया चित्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक है। अच्छा कागज और कलम है, अच्छा दृश्य है, अच्छा संयोजन है या फिर अच्छा रेखांकन है। चित्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक क्या होता है? अच्छा संयोजन। तो चित्र के लिए जो सबसे बढ़िया काम है वो अच्छा संयोजन है। संयोजन अच्छा होगा, चित्र अपने आप अच्छा बनेगा। आगे चला जाएगा, अगला क्वेश्चन आता है 62 नंबर है। कह रहा है सनराइज इंप्रेशन का चित्रकार कौन था? क्लोड मोने थे, पाल गोंगवा थे, एडवर्ड मोने थे या फिर विंसेंट वॉन गॉग थे। आपसे सनराइज इंप्रेशन के बारे में पूछा गया। मित्रों अगर सनराइज इंप्रेशन की बात हो रही है तो आप राइट आंसर्स क्या लगाओगे? ये भी बहुत विवादित क्वेश्चंस है, कई बार पूछा गया है और अक्सर लोग गलत करते हैं, याद रखना। सनराइज इंप्रेशन जल्दी से बताइए मित्रों, सही जवाब क्या बनेगा? एम सनराइज इंप्रेशन चित्र किसका है? सही सही जवाब देना, सही सही जवाब देना। सनराइज इंप्रेशन, सनराइज इंप्रेशन याद रखना, बहुत बार आंसर्स एडवर्ड मोने लोग लगाए हैं लेकिन गलत है, ये क्लोड मोने की रचना है, समझ लेना। फ्रांस में ये कलाकार किसके लिए? इम्प्रेशनिज्म के संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं क्लोड मोने, याद रखना। वुमेन इन गार्डन इनकी एक बहुत अच्छी रचना है। कौन सी है? वुमेन इन गार्डन, एक बगीचा में एक औरत है, ये वाली रचना बहुत अच्छी है, याद रखना। लेकिन सनराइज इंप्रेशन हो गया, वाटर लिली हो गया, ये सब रचनाएं इनकी अच्छी हैं। हैशटैग्स हो गया, ये सब क्लोड मोने की रचना है, तो इसमें अब आपको गलती नहीं करनी है। सही जवाब फर्स्ट के साथ लगाना है। A is the right answer finally आपको लगा लेना है। A is the right answer लगाइएगा। अगला क्वेश्चन 63 नंबर आएगा। आपसे कह रहा है मूल कला को निम्नलिखित में से किसके द्वारा रेड यानी लाल, हरा यानी ग्रीन और नीला घटकों में अलग-अलग किया जाता है। नाम हार्ड डिस्क का है, मेमोरी कार्ड का है, पेन ड्राइव का है और डिजिटल स्कैनर का नाम दिया गया। आपसे कह रहा है मूल कला को किसके द्वारा रेड और ग्रीन के साथ नीले में हम अलग कर पाते हैं, तो ये फाइनली डिजिटल स्कैनर में हो पाता है। राइट आंसर हम डी के साथ लगाते हैं। D is the right answers लगाएंगे। अगला क्वेश्चन आएगा 64 नंबर होगा। पूछा गया मुक्कोला पेरुमल उन्नीस बहत्तर निम्नलिखित में से किसकी कलाकृति है? नाम वाल्सन का दिया गया, एस राधाकृष्णन का दिया गया, सोमन का दिया गया और कन्हई कुन्ही रमन का नाम दिया गया। मुक्कोला पेरुमल, मुक्कोला पेरुमल की अगर बात आती है, राइट आंसर्स कन्हई कुन्ही रमन है, राइट आंसर्स डी के साथ बैठ रहा है, D is the right answers लग रहा है। अगला क्वेश्चन 65 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। कह रहा है 1970 के दौरान पश्चिमी एबस्टॉक्स कला के प्रमुख और अग्रणी प्रतिपादक जो ओरिएंटल कला से प्रेरणा और आध्यात्मिक पोषण प्राप्त करते हैं वो हैं चक क्लोस, नाम जस्पर जोन्स का है, हम्पर्स का है और जो है एरिश टायर्ड मेलोल का है। आपसे पूछा गया कि 70 के दौरान, 1970 के दौरान पश्चिमी एस्बेस्टक्स कला के प्रमुख रहे हैं, अग्रणी रहे हैं, प्रतिपादक रहे हैं, तो मित्रों वो कौन रहे हैं? उनका नाम हंस अर्प है, तो राइट आंसर हंस अर्प लगाइए, बी के साथ सही जवाब बनाइए। अगला क्वेश्चन 66 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। पूछा गया अकबरनामा अकबर का अधिकृत जीवन परिचय है जिसके चित्रित करने का काम रहा विशन दास का, विचित्र का, बशामन का या फिर अबुल हसन का। अकबरनामा जो अकबर का अधिकृत जीवन परिचय है उसमें चित्र रचना कौन करता है? तो चित्र रचना बशामन करते हैं, याद रखना। राइट आंसर्स बसामन बनेंगे, बी के साथ आंसर्स लगेगा। अगला क्वेश्चन सड़सठ नंबर आता है, आपसे कह रहा है गलने के दौरान एल्यूमिनियम की सफाई करने के लिए कौन से तत्व का उपयोग किया जाता है? नाम बोरेक्स का है, शुगर का है, अमोनियम क्लोराइड का है और सादा नमक यानी सोडियम क्लोराइड का नाम दिया गया। गलने के दौरान एल्युमिनियम की सफाई के लिए कौन सा उपयोग किया जाता है मित्रों? तो एल्युमिनियम की अगर सफाई करनी है तो अमोनियम क्लोराइड से की जाएगी। राइट आंसर सी के साथ लगाइएगा, C is the right answer बनाइएगा। आगे चला जाएगा, अगला क्वेश्चन आता है 68 नंबर है, पूछा गया फैट चेयर, फैट चेयर निम्नलिखित में से किसकी कृति है? जॉन केज की है, नून जून पाइक की है, जोसेफ वायस की है और जॉर्ज पिट्चो की है। आपसे पूछा गया फैट चेयर, फैट चेयर। अगर हम फैट चेयर की बात करते हैं तो राइट आंसर जोसेफ बायस बनता है, राइट आंसर बी के साथ बनता है, B is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 69 नंबर आएगा, आपसे कह रहा है विज्ञापन कैरेक्टर गट्टू, गट्टू का निर्माण किया था आर के नारायणन ने, के एस कुलकर्णी ने, अजीत निनान ने या फिर आर के लक्ष्मण ने। गट्टू का निर्माण किया था आपसे पूछा गया, तो गट्टू का निर्माण जो है वो आर के लक्ष्मण करता है। राइट आंसर डी के साथ बैठ रहा है, D is the right answer लगाना है। आगे चला जाएगा, 70 नंबर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पे है, आपसे कह रहा है पूर्ण रंग प्रतिकृति, फुल कलर रिप्रोडक्शन, क्या रिप्रोडक्टेशन आपसे कह रहा है जो ब्लैक है, ब्लैक को निम्नलिखित में से किस रूप में जोड़ा जाता है? पूर्ण रंग प्रतिकृति ब्लैक को कैसे जोड़ते हैं? स्पॉट कलर से जोड़ देते हैं, की कलर से जोड़ देते हैं, द्वितीय कलर से जोड़ देते हैं या फिर तृतीय रंग से जोड़ देते हैं। पूर्ण रंग प्रतिकृति है, ब्लैक ब्लैक को किससे जोड़ा जाएगा? तो मुख्य रंग यानी की कलर से जोड़ दिया जाएगा। राइट आंसर्स बी के साथ लगाना, B is the right answers बनाना। आगे चला जाएगा। अगला क्वेश्चन आ रहा है सेवेंटी वन नंबर, कह रहा है चंडीगढ़ का वास्तुकार कौन था? Charles Correa, Philip Johnson, Le Corbusier या फिर सतीश गुजराल। चंडीगढ़ का वास्तुकार कौन था पूछा गया, तो ली कार्बूजियर आंसर्स है, बी के साथ आंसर्स लगाना है। अगला क्वेश्चन बहत्तर नंबर आएगा, सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन कह रहा है the thinker, the thinker नामक मूर्ति किसकी है? नाम ड्यूरर का है, राफेल का है, माइकल एंजेलो का है और रोंदा का नाम दे दिया गया। The thinker के बारे में पूछा गया, the thinker जो मूर्ति आती है मित्रों रोंदा की रचना है, तो राइट आंसर हम डी के साथ लगा लेंगे, D is the right answers बना लेंगे। आगे चलेंगे, 73 नंबर क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है blue pottery, Jaipur blue pottery के पुनरुत्थान के पृष्ठभूमि में कौन था? नाम के वी जिन्ना का है, देवीलाल पाटीदार का है, कृपाल सिंह शेखावत का है और मनसिमरन सिंह का नाम दे दिया गया है। जयपुर ब्लू पॉटरी के पुनरुत्थान की पृष्ठभूमि में कौन रहा है आपसे ये पूछा जा रहा है। अगर पृष्ठभूमि की बात हो रही है, कृपाल सिंह शेखावत सही जवाब बन रहे हैं, सी के साथ आंसर्स लगाओ। अगला क्वेश्चन सेवेंटी फोर नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। जॉन कांस्टेबल संबंधित हैं रोकोको पेंटिंग से, बरोक पेंटिंग से, हाई रेनेसा पेंटिंग से या फिर इंग्लिश रोमांटिक पेंटिंग से। जॉन कांस्टेबल के बारे में इंग्लिश रोमांटिक पेंटिंग सही जवाब बनेगा, डी के साथ राइट आंसर्स लगेगा। अगला क्वेश्चन पचहत्तर नंबर आता है, आपसे कह रहा है विश्व भर का, विश्व भर का सुविख्यात लोगो है, कौन सा पहचान है लोगो है जो मैकडोनाल्ड का गोल्डन आर्चेज है, रेड क्रॉस वाला है, ओलंपिक का पांच घेरों वाला प्रतीक है या फिर मर्सिडीज स्टार है। क्या है? मर्सिडीज स्टार है। आपसे कह रहा है विश्व भर का सुविख्यात लोगो कौन सा है, तो विश्व भर का जो सबसे अच्छा और सबसे बढ़िया लोगो है वो ओलंपिक का जो पांच घेरों वाला ये वाला आपका प्रतीक होता है जिसमें पांच घेरे हैं, ये वाला है। तो राइट आंसर आप सी के साथ लगा लो, आगे चला जाएगा। सेवेंटी सिक्स नंबर आता है, आपसे कह रहा है अठारह सौ तिहत्तर में, क्या अठारह सौ तैंतालीस में, तिहत्तर नहीं, अठारह सौ तैंतालीस में हास्य और व्यंग डिजाइनिस्ट को वर्णित करने के लिए कार्टून, कार्टून शब्द में पहली बार उपयोग करने का श्रेय निम्नलिखित में से किस प्रकाशन को जाता है? पंच को जाता है, ले चारीवारी को जाता है, सिम परलिसियम को जाता है या फिर क्रिएटिव कैमरा को जाता है। कार्टून शब्द का पहली बार उपयोग करने का जो श्रेय जाएगा मित्रों वो पंच को जाएगा। तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ बनेगा। अगला क्वेश्चन सतहत्तर नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा, कह रहा है किस प्रमुख पुरस्कार में वाग्देवी की प्रतिमा दी जाती है? मान बुकर में वाग्देवी की प्रतिमा दी जाती है, नोबेल में दी जाती है, ज्ञानपीठ में दी जाती है या फिर ग्रैमी अवार्ड में दी जाती है। तो वाग्देवी की प्रतिमा ज्ञानपीठ पुरस्कार में दी जाती है। राइट आंसर बी के साथ बैठेगा। अगला क्वेश्चन 78 नंबर आएगा, आपसे कह रहा है मित्रों वर्ष उन्नीस सौ इक्यानवे में Jawaharlal Nehru gallery of Indian art की स्थापना किस संग्रहालय में हो जाती है? नाम विक्टोरिया एंड अल्बर्ट संग्रहालय लंदन का है, लिब्रू संग्रहालय पेरिस का है, भारतीय संग्रहालय कोलकाता का है और नेचुरल हिस्ट्री संग्रहालय लंदन का दिया गया। उन्नीस सौ इक्यानबे में finally Jawaharlal Nehru gallery of Indian art की स्थापना होती है। अब इंडियन आर्ट की बात हो रही है तो विदेश में ही होगी, विदेश में लंदन में हुई है तो विक्टोरिया एंड अल्बर्ट संग्रहालय लंदन आंसर्स बन रहा है, A is the right answers लग रहा है। आगे चला जाएगा, 79 नंबर क्वेश्चन आता है, आपसे कह रहा है क्या हाफिज सिराजी की मजार किस शहर में स्थित है? नाम कराची का दिया गया, जौनपुर का दिया गया, सिराज का दिया गया और बदखशा का दिया गया। हाफिज सिराजी की मज़ार आपसे पूछा गया कहाँ लोकेटेड है। लोकेशन की बात आए तो सिराज आंसर्स लगाना, B is the right answers बनाना। अगला क्वेश्चन 80 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा। ग्रंथ चित्रों की बहुलता किसके युग की चित्रकारी का एक प्रमुख विशेषता रहा है? नाम बाबर का है, जहांगीर का है, अकबर का है, शाहजहां का है। ग्रंथ चित्रों की बहुलता किस युग की चित्रकारी की एक प्रमुख विशेषता रही है? तो फाइनली अकबर के काल की रही है। ग्रंथ चित्रों का खूब ज्यादा काम अकबर के टाइम पे हुआ है, चाहे आप रामायण देखो, महाभारत देखो, बहुत सारी रचनाएं हुई हैं तो अकबर के टाइम पे हुई हैं। राइट आंसर्स बी के साथ लगाओ। अगला क्वेश्चन 81 नंबर आता है, पूछा गया अकबर कालीन चित्रों को कितने श्रेणी में बांटा जाता है? दो श्रेणी, चार श्रेणी, पांच श्रेणी या फिर छह श्रेणी। अकबर कालीन चित्रों को कितने श्रेणियों में बांटा गया? तो चार श्रेणियों में विभक्त किया गया है। राइट आंसर्स बी के साथ बैठेगा। अगला क्वेश्चन 82 नंबर आएगा, आपसे क्या कह रहा है? एक कृशकाय, एक कृशकाय घोड़े के साथ एक मजनू का निर्जन स्थान पर भटकना चित्र का चित्रण किसने किया? नाम बसावन का है, दशवंत का है, अबू शमद का है और मीर सैयद अली का नाम दिया गया। एक कृशकाय घोड़े के साथ एक मजनू का निर्जन स्थान पर भटकना चित्र किस में चित्रित किया है? अगर सही जवाब की बात आती है राइट आंसर बसावन बनता है, ए के साथ आपको सही जवाब लगाना पड़ता है। आगे चला जाएगा, 83 नंबर क्वेश्चन आता है, आपसे कह रहा है अभी हाल ही में इंटरनेशनल वाटर कलर फेस्टिवल कहाँ आयोजित किया गया? नाम लखनऊ का है, चंडीगढ़ का है, भोपाल का है और रांची का है। आपसे क्वेश्चंस कह रहा है तो रांची के साथ आंसर्स लगा लो, D is the right answers बना लो। ऐसे लेटेस्ट क्वेश्चंस जब परीक्षा नज़दीक आती है तो और ज़्यादा करा दिए जाएंगे, परेशान ना होना। अगला क्वेश्चन 84 नंबर है, मिस यूनिवर्स 2018 कौन बनी? नाम डेमिले नेल पीटर्स का है, कैरियोना ग्रे का है, नेहल चुदासमा का है और एंजेला पांस का नाम दिया गया। मिस यूनिवर्स 2018 नाम कैटरीओना ग्रे का है, तो राइट आंसर बी के साथ लगा लो। अगला क्वेश्चन 85 नंबर आता है, आपसे कह रहा है एफिल टावर के स्थापत्यकार गुस्ताव एफिल का जन्म 1832 में कहाँ हुआ था? नाम इंग्लैंड का है, इटली का है, फ्रांस का है, मैक्सिको का नाम दिया गया। एफिल टावर के स्थापत्यकार हैं गुस्ताव एफिल, उनका जो जन्म है वो फाइनली फ्रांस में हुआ है, तो राइट आंसर फ्रांस में लगाइएगा। 1832 में जन्म हुआ, बी के साथ आंसर्स बैठ रहा है। अगला क्वेश्चन 86 नंबर आ रहा है, आपसे कह रहा है स्टेचू ऑफ लिबर्टी का डिजाइन किसने तैयार किया था? नाम गुस्ताव एफिल का है, गुस्ताव कुर्वे का है, एडविन लुटियंस का है और इनमें से कोई नहीं का नाम दिया गया। आपसे स्टेचू ऑफ लिबर्टी की डिज़ाइन पूछी जा रही है, तो राइट आंसर आपका गुस्ताव एफिल बन रहा है। ए के साथ सही जवाब लग रहा है, A is the right answer लगाएंगे। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे, आपका 87 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है। किंग है, वल्चर और ग्राफिन है, ये किसने चित्रित किया? नाम मंसूर का है, वेहजाद का है, बशामन का है और मीर सैयद अली का नाम दिया गया। किंग है, वल्चर और ग्रेफिन है, आपसे पूछा गया कौन चित्रित करता है, सही जवाब जो बनेगा वो उस्ताद मंसूर बनेंगे, तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ बनेगा, A is the right answer लगाना पड़ेगा। आगे चलेंगे, 88 नंबर क्वेश्चन आएगा, आपसे कह रहा है भारत में प्रथम मकबरा कहाँ निर्मित किया गया था? नाम कुतुब पल्सर दिल्ली का है, कोंडा गुल्लार केरला का है, पानीपत हरियाणा का है और अजमेर राजस्थान का नाम दे दिया गया। भारत में प्रथम मकबरा कहाँ निर्मित किया गया आपसे पूछा गया, तो पहला मकबरा केरला में कोंडा गुल्लेर बन रहा है, तो सही जवाब आपको बी के साथ लगाना पड़ रहा है। B is the right answers लगाइएगा। 89 नंबर क्वेश्चंस आपकी स्क्रीन पे है, आपसे कह रहा है भारत के या भारत में प्रथम मकबरा जो कि चेरामान जुमा मस्जिद है, मलिक बिन दिनार द्वारा छह सौ उनतीस ईस्वी में कहाँ बनवाया गया था? नाम कोंडा गुलार केरला का है, लखनऊ उत्तर प्रदेश का है, बीजापुर कर्नाटका का है और इनमें से कोई नहीं का नाम दिया गया। अभी ये क्वेश्चन सेम सेम पूछा गया था, बस यहाँ नाम शामिल हो गया कि मलिक बिन दिनार के द्वारा बनवाया गया था और कोंडा गुल्लार केरला में बनता है। तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ लगेगा, A is the right answer लगाइएगा। आगे चला जाएगा, 90 नंबर क्वेश्चन आता है, अंबाजी संगमरमर का प्रयोग निम्नलिखित में से किस मस्जिद के लिए किया गया है? अंबाजी संगमरमर का जो प्रयोग है एलोरा में हुआ, खजुराहो में हुआ, दिलवाड़ा में हुआ या फिर कोणार्क में हुआ। अंबाजी संगमरमर का अगर प्रयोग पूछा जा रहा है मित्रों तो राइट आंसर दिलवाड़ा बैठेगा, सही जवाब बी के साथ लगाना पड़ जाएगा। B is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन आपका 91 नंबर आएगा, पूछा गया निम्नलिखित में से किसके कार्य से मीरा मुखर्जी ने प्रेरणा प्राप्त की थी? नाम घड़वा कलाकार का है, झाग कलाकार का है, भैरवा कलाकार का है और बेल मेटल कलाकार का नाम दिया गया। किसके कार्य से मीरा मुखर्जी ने प्रेरणा प्राप्त की थी? अब कौन सा कार्य है वो? वो घड़वा कलाकार रहे मित्रों, उनके कार्यों से फाइनली इन्होंने प्रेरणा प्राप्त की थी। तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ बैठेगा, A is the right answer बनेगा। अगला क्वेश्चन 92 नंबर आ रहा है, आपसे कह रहा है मकबरे से जुड़े तोरण कहाँ पाए जाते हैं? नाम अटाला मस्जिद जौनपुर का है, बाबरी मस्जिद पानीपत का है, जामा मस्जिद दिल्ली का है और जामी मस्जिद धार का नाम दिया गया। मकबरे से जुड़े तोरण कहाँ पाए जाते हैं मित्रों? तो मकबरे से जुड़े जो तोरण हैं वो आपके अटाला मस्जिद जौनपुर में पाए जाते हैं। राइट आंसर फर्स्ट के साथ बैठेगा, A is the right answer लगाना पड़ेगा। 93 नंबर क्वेश्चन आ रहा है, महमूद गमन का मदरसा कहाँ स्थित है? बीदर में है, दौलताबाद में है, गुलबर्गा में है या फिर हैदराबाद में है? महमूद गमन का जो मदरसा है वो कहाँ लोकेटेड है? तो फाइनली वो बीदर में है। राइट आंसर आप बीदर लगाना, first is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 94 नंबर आएगा, आपसे कह रहा है अलेक्जेंड्रिया का प्रकाश स्तंभ का निर्माण किसके शासनकाल के दौरान हुआ था? नाम टालमी प्रथम फिलाडेल्फस का है, टालमी द्वितीय फिलाडेल्फस का है, सिकंदर महान का है और उपयुक्त में से कोई नहीं नाम दिया गया। अलेक्जेंडर का प्रकाश स्तंभ किसके शासनकाल के दौरान होता है मित्रों? तो राइट आंसर जो बनेगा वो टालमी द्वितीय फिलाडेल्फस बनेगा। सही जवाब आपको वी के साथ लगाना पड़ेगा, B is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन आपका 95 नंबर आएगा, आपसे कह रहा है क्या सामा चकेवा की मूर्तियां प्रसिद्ध हैं? बिहार के मिथिला क्षेत्र की हैं, पश्चिम बंगाल के बांकुरा क्षेत्र की हैं, उत्तर प्रदेश के अवध क्षेत्र की हैं या फिर उपयुक्त में से कोई नहीं। आपसे सामा चकेवा की मूर्तियां पूछा गया तो सामा चकेवा की जो मूर्तियां हैं मित्रों वो फाइनली बिहार के मिथिला क्षेत्र की हैं, इसलिए जो राइट आंसर्स लगाइएगा वो आप फर्स्ट के साथ लगाइएगा, A is the right answers बना दीजिएगा। आगे चला जाएगा, 96 नंबर आता है, आपसे क्या कह रहा है? आपसे कह रहा है आर्टेमिस का मंदिर जिसे डायना का मंदिर कहा जाता है कहाँ स्थित है? नाम पेरिस का है, ईरान का है, तुर्की का है और ग्रीस का नाम दिया गया। डायना का मंदिर भी कहा जाता है, कहाँ स्थित है? सही जवाब तुर्की बन रहा है, राइट आंसर बी के साथ बन रहा है, B is the right answer लगाएंगे। आगे चलेंगे, अगला क्वेश्चन आएगा 97 नंबर क्वेश्चन है, कांस्य मूर्ति शिल्प का पहला उदाहरण प्राप्त होता है? मोहनजोदाड़ो से प्राप्त नर्तकी का, तंजोर से प्राप्त नटराज शिव का, कटरा से प्राप्त बुद्ध का या फिर इनमें से कोई नहीं। कांस्य मूर्ति शिल्प का जो पहला उदाहरण है वो प्राप्त होता है, कहाँ से प्राप्त होता है? मोहनजोदड़ो से प्राप्त नर्तकी का। तो राइट आंसर जो बन रहा है वो फर्स्ट के साथ बन रहा है, A is the right answer लग रहा है। अगला क्वेश्चन 98 नंबर आ रहा है, सिटी ऑफ रोमियो जूलियट कहते हैं, वेरोना को कहते हैं, लंदन को कहते हैं, रोम को कहते हैं या फिर तुर्की को कहते हैं। सिटी ऑफ रोमिनो या रोमियो जूलियट पूछा जा रहा है, किसे कहा जाता है? तो सिटी ऑफ रोमियो जूलियट जिसे कहा जाता है वो शहर आपका क्या है मित्रों? वो शहर आपका वेरोना है। क्या है? वेरोना। तो राइट आंसर वेरोना लगाओ। अगला क्वेश्चन 99 नंबर आ रहा है, आपसे निन्यानवे नंबर क्वेश्चन कह रहा है, लगभग तीन हज़ार ईसा पूर्व की कांस्य में बनी मातृ देवी की प्रतिमा कहाँ से प्राप्त हुई? नाम पाकिस्तान के मोहनजोदाड़ो से है, दक्षिण भारत के आदिन नालूर से है, बिहार के सुल्तानपुर से है और उत्तर प्रदेश के प्रयागराज से है। मातृ देवी की प्रतिमा पूछी गई है मित्रों, राइट आंसर जो बनेगा वो दक्षिण भारत के आदिन आदि चलना लूर सही जवाब बनेगा, दक्षिण भारत का आदिल चलना लूर राइट आंसर बनेगा, B is the right answer लगाओ मित्रों। अगला क्वेश्चन सौ नंबर आ रहा है, प्रश्न संख्या हम सौ की बात कर रहे हैं, तो आपसे कह रहा है पश्चिम बंगाल में बांकुरा जिले का पंचमुरा गांव किस लिए प्रसिद्ध है? नाम टेराकोटा हॉर्स का है, कांथा टेक्सटाइल का है, हैंडीक्राफ्ट का है और मार्बल स्टैचू का नाम दिया गया। पश्चिम बंगाल में बांकुरा जिले का पंचमुरा गांव किस लिए प्रसिद्ध है? राइट आंसर टेराकोटा हॉर्स बन रहा है, तो सही जवाब फर्स्ट के साथ लगा लो, A is the right answers बना लो। आगे चलते हैं, अगला क्वेश्चन आता है आपका। अगला क्वेश्चन कह रहा है 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार जनगण मन गाया गया था? नाम लखनऊ का अधिवेशन है, दिल्ली का अधिवेशन है, इलाहाबाद का अधिवेशन है और कलकत्ता का अधिवेशन नाम दिया गया। राइट आंसर कलकत्ता लग रहा है। अगला क्वेश्चन 102 नंबर आ रहा है, गैलरी गोल्ड। गैलरी गोल्ड कहाँ स्थित है? मुंबई में है, कोलकाता में है, नई दिल्ली में है या फिर पेरिस में है? गैलरी गोल्ड की अगर बात आती है तो गैलरी गोल्ड जो लोकेटेड है मित्रों वो कोलकाता में है। राइट आंसर आपका सी के साथ बनेगा। अगला क्वेश्चन 103 नंबर आ रहा है, आपसे कह रहा है अनुकृति आर्ट गैलरी किस शहर में स्थित है? नाम प्रयागराज का है, गोरखपुर का है, लखनऊ और पणजी का नाम दिया गया। अनुकृति आर्ट गैलरी की बात हो रही है, अगर अनुकृति आर्ट गैलरी का लोकेशन पूछा जाए तो प्रयागराज बनता है। A is the right answer लगाना पड़ता है। आगे चलते हैं, आगे 104 नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है पित्रादुरा पिच्चीकारी का सर्वश्रेष्ठ प्रयोग दिखाई देता है। भारत में 1600 ईस्वी के आसपास, रोम में 1600 ईस्वी के आसपास, मिस्र में 3000 ईस्वी के आसपास या फिर इनमें से कोई नहीं। पित्रादुरा के बारे में पूछा गया तो ये रोम में दिखाई देता है, 1600 ईस्वी के आसपास दिखाई देता है, तो राइट आंसर बी के साथ बैठेगा, B is the right answer लगाना। 105 नंबर क्वेश्चन पे चलना, एडोब फोटोशॉप को किसने विकसित किया? एडोब फोटोशॉप को क्या एडोबी सिस्टम इंक ने विकसित किया है? क्या चोल्स गोश के जान वार्नाइक जो है वार्नॉक के द्वारा विकसित किया गया, एप्पल मॉर्कोटोन्स के द्वारा विकसित किया गया या फिर माइक्रोमीडिया के द्वारा एडोब फोटोशॉप को विकसित किया गया? एडोब फोटोशॉप की अगर बात आती है तो एडोबी सिस्टम इंक के द्वारा इसे विकसित किया गया है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ बन रहा है, A is the right answer लगाओ। अगला क्वेश्चन 106 नंबर आ रहा है, आपसे कह रहा है गुप्त काल में निर्मित बुद्ध की तांबे की एक विशालकाय प्रतिमा जो बिहार के सुल्तानपुर जिले से प्राप्त हुई है, वर्तमान में कहाँ सुरक्षित है? राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली, प्रिंस ऑफ वेल्स संग्रहालय मुंबई, बर्किंघम संग्रहालय आर्ट गैलरी इंग्लैंड या फिर लिब्रू संग्रहालय पेरिस। आपसे गुप्त काल की प्रतिमा है, बुद्ध की तांबे की एक विशालकाय प्रतिमा है, बिहार सुल्तानपुर से प्राप्त होती है, कहाँ पे रखी है? तो ये आपको बर्किंघम संग्रहालय आर्ट एंड गैलरी इंग्लैंड में देखने को मिलेगी। सही जवाब सी के साथ लगाना पड़ जाएगा। आगे चला जाए तो अपना अगला क्वेश्चन आता है 107 नंबर। आपसे कह रहा है बांकुरा जनपद विशनपुर किस रूप में प्रसिद्ध है? टेराकोटा मंदिर के लिए, मार्बल के लिए, पटचित्र के लिए या फिर कलमकारी के लिए? बांकुरा जनपद का विशनपुर किस रूप में प्रसिद्ध है मित्रों? तो विशनपुर की जो प्रसिद्धि है वो आपके टेराकोटा मंदिर के लिए है। राइट आंसर फर्स्ट के साथ बैठ रहा है, A is the right answer लग रहा है। आगे चलें, अगला क्वेश्चन 108 नंबर आ रहा है। आपसे क्या कह रहा है? आपसे कह रहा है दुनिया का पहला व एकमात्र संग्रहालय जिसमें हनुमान के विविध रूप के 300 साल पुरानी 600 से अधिक मूर्तियां, चित्र और मुखौटे इत्यादि का अद्भुत संग्रहालय देखने को मिलता है। 600 से ज्यादा मूर्तियां, 300 साल से ज्यादा पुराने पुराने दृश्य वो भी एक ही मात्र जगह पे मिल जाता है। नाम गुरुग्राम हरियाणा वाले संग्रहालय का है, विजयनगर कर्नाटका वाले का है, वाराणसी उत्तर प्रदेश वाले का है या फिर राष्ट्रीय संग्रहालय नई दिल्ली का है। अब हनुमान जी का दृश्य है मित्रों, तो हनुमान जी ज़्यादा कहाँ पाए जाएंगे? जहाँ पे ज़्यादा दूध का उत्पादन होगा, यानी सही जवाब गुरुग्राम हरियाणा बन रहा है। तो राइट आंसर आप फर्स्ट के साथ लगाइएगा। अगला क्वेश्चन 109 नंबर क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है श्रमिक सिटी, श्रमिक सिटी के नाम से प्रसिद्ध शहर है, रामपुर है, जयपुर है, खुर्जा है, कांगड़ा है। श्रमिक सिटी की अगर बात करते हैं तो खुर्जा बुलंदशहर वाला एकदम सही जवाब बैठता है। B is the right answer लगा लेना। अगला क्वेश्चन 110 नंबर आपकी स्क्रीन पे ये रहा। निम्नलिखित में से वास पेंटिंग का प्रसिद्ध चित्रकार है, अरुण जेटली हैं, अभिनव गुप्ता हैं, राजेंद्र प्रसाद गुप्ता हैं या फिर लालजीत अहिर है। आपसे कह रहा है वास पेंटिंग का प्रसिद्ध चित्रकार कौन है? तो राजेंद्र प्रसाद गुप्ता सही जवाब है, सी के साथ सही जवाब बन रहा है। अगला क्वेश्चन से 110 नंबर आ रहा है। आपसे क्या कह रहा है 110 नंबर? कह रहा है दुनिया का पहला डिजिटल कला संग्रहालय कहाँ खोला गया? टोक्यो जापान में, बीजिंग चीन में, नई दिल्ली भारत में या फिर लंदन ब्रिटेन में। दुनिया का पहला डिजिटल कला संग्रहालय जो खोला जाता है मित्रों वो आपके टोक्यो जापान में खोला जाता है। तो राइट आंसर टोक्यो जापान लगाइएगा, first is the right answer बनाइएगा। अगला क्वेश्चन देखा जाएगा 112 नंबर है। कह रहा है देश के नागरिकों को उनके बेहतरीन कार्यों के लिए दिए जाने वाले सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न और पद्म विभूषण की स्थापना किस वर्ष हुई थी? नाम 1950 का है, उन्नीस सौ तिरपन का है, उन्नीस सौ इक्यावन का है, उन्नीस सौ चौवन का नाम दिया गया। आपसे कह रहा है भारत रत्न और पद्म विभूषण की स्थापना कौन से वर्ष हो जाती है? तो 1954 आंसर्स बनता है, सही जवाब उन्नीस सौ चौवन लगाना पड़ता है।
आगे 113 नंबर क्वेश्चन है, ग्लोबन जो है गोल्डन ग्लोब अवार्ड पूछा गया किस क्षेत्र में दिया जाता है। गोल्डन ग्लोब अवार्ड जो है फिल्म एंड टेलीविजन में दिया जाएगा, क्रिकेट में दिया जाएगा, नाटक में दिया जाएगा या फिर पत्रकारिता में दिया जाएगा। गोल्डन ग्लोब अवार्ड की अगर बात करते हैं मित्रों तो ये गोल्डन ग्लोब अवार्ड जो दिया जाता है फिल्म और टेलीविजन में दिया जाता है, इसलिए राइट आंसर्स आप फर्स्ट के साथ लगाना, A is the right answers बनाना। अगला क्वेश्चन आएगा 114 नंबर होगा, कह रहा है लिथियोग्राफ पोस्टर के लिए प्रसिद्ध हैं पाब्लो पिकासो जी, लुजुक लोत्रेक, ई एल कॉजी या फिर देंगा। पोस्टर में जो लिथियोग्राफ्स है उसके लिए फेमस नाम क्या होगा? तुलुस लोत्रेक। सही जवाब बन रहा है तो सी के साथ आंसर्स लगाओ, C is the right answers बनाओ। आगे चला जाएगा 115 नंबर क्वेश्चन आता है, कह रहा है भारतीय ग्रंथ बृहद संहिता के रचयिता हैं। बृहद संहिता के रचयिता हैं बाणभट्ट जी हैं, कालिदास जी हैं, कलहण जी हैं या फिर वराह मिहिर जी हैं। आपसे कह रहा है बृहद संहिता के रचयिता कौन है। अगर बृहद संहिता के राइटर की बात हो रही है तो राइट आंसर वराह मिहिर बन रहा है, डी के साथ आपका आंसर बनाना पड़ रहा है। आगे चलें, अगला क्वेश्चन 116 नंबर आता है, कह रहा है शिव विवाह से संबंधित दृश्य का गुफा चित्र किस गुफा से प्राप्त होता है? नाम अजंता गुफा का है, सित्तनवासल गुफा का है, एलोरा गुफा और बादामी गुफा का नाम दिया गया। शिव विवाह से संबंधित दृश्य का जो गुफा है वो कौन से गुफा से प्राप्त होता है? राइट आंसर बादामी गुफा बनता है, डी के साथ आंसर्स लगाना पड़ रहा है, D is the right answers बन रहा है। अगला क्वेश्चन 117 नंबर आपके स्क्रीन पे ये रहा, आपसे कह रहा है अंबालाल रहमान का नाम किस स्कूल से जुड़ा था? नाम मद्रास का है, कलकत्ता का है, बॉम्बे का है और लखनऊ कला महाविद्यालय का दिया गया। अंबालाल रहमान का जो नाम है कौन से स्कूल से जुड़ा है? तो लखनऊ कला महाविद्यालय सही जवाब बन रहा है, डी के साथ आप आंसर्स लगा लो। अगला क्वेश्चन आपका 118 नंबर आएगा, आपसे क्या कह रहा है स्कम्बलिंग किसे कहते हैं? मोटे रंग की पारदर्शिता को कहते हैं, अत्यधिक चटकीला होता है उसे कहते हैं, रंगों को सुखाना है उसको कहते हैं या फिर गाढ़ापन को कहते हैं। स्कम्बलिंग की बात होती है, स्कम्बलिंग फाइनली मोटे रंग की पारदर्शिता सही जवाब बन रहा है, तो ए के साथ आपको सही जवाब लगाना है। आगे चला जाएगा 119 नंबर क्वेश्चन आता है, आपसे कह रहा है प्रस्तुतिकरण किस कला आंदोलन से जुड़ा है? नाम दादावाद का है, अभिव्यंजनावाद का है, फोटोग्राफी का है और नाइट साइड स्पेसिफिक आर्ट का दे दिया गया। प्रस्तुतिकरण किस कला आंदोलन से जुड़ा है? प्रस्तुतिकरण की अगर बात आती है मित्रों तो अभिव्यंजनावाद सही जवाब बनता है, बी के साथ राइट आंसर्स लगाना पड़ता है, B is the right answers लगाना। अगला क्वेश्चन 120 नंबर आएगा, आपसे कह रहा है अकादमिक शैली का चित्रकार कौन था? नाम श्रीधर महापात्रा है, सुखवीर श्रृंगल है, रघुनाथ महापात्रा है, नित्यानंद महापात्रा नाम दिया गया। अकादमिक शैली का चित्रकार कौन था? अकादमिक शैली का चित्रकार श्रीधर महापात्रा हैं, तो राइट आंसर फर्स्ट के साथ बनेगा, A is the right answer लगेगा। आगे चला जाए तो अपना अगला क्वेश्चन 125 नंबर है।
आपसे कह रहा है प्रेमचंद्र की कहानी पर आधारित शतरंज के खिलाड़ी नामक चलचित्र का निर्देशक कौन था? नाम ऋत्विक घटक का है, शेखर कपूर का है, ऋषिकेश मुखर्जी हैं और सत्यजीत राय का नाम दिया गया। आपसे कह रहा है प्रेमचंद्र की कहानी है शतरंज के खिलाड़ी, उस चलचित्र का जो फाइनली डायरेक्टर होता है, निर्देशक होता है, वो सत्यजीत राय हैं। तो राइट आंसर डी के साथ बनेगा, D is the right answer लगाना। अगला क्वेश्चन 122 नंबर आएगा। आपसे कह रहा है बादामी गुफाओं के चित्रों की खोज का जो श्रेय है वो किसे है? स्टेला कैम्ब्रिज को है, रामकुमार विश्वकर्मा को है, आनंद गणेश कुमार स्वामी को है या फिर कर्निंघम को है। बादामी गुफाओं के चित्रों की खोज का जो श्रेय जाता है मित्रों वो फाइनली स्टेला कैम्ब्रिज को जाता है। तो राइट आंसर स्टेला कैम्ब्रिज बनाएंगे, first is the right answer लगा लेंगे। आगे चलेंगे, 123 नंबर क्वेश्चन आएगा। कह रहा है कालीघाट के चित्रों में कौन जो है वो प्रभावित कलाकार है? कालीघाट के चित्रों से कौन प्रभावित कलाकार है? वी एस गायतोंडे का नाम है, रविन्द्रनाथ टैगोर का नाम है, यामिनी रंजन राय और सुनैनी देवी का नाम दिया गया। कालीघाट के चित्रों से कौन प्रभावित कलाकार है मित्रों? तो भारत के पिकासो प्रभावित हैं, यानी यामिनी रंजन राय। सही जवाब आपको वी के साथ लगाना है, B is the right answers बनाना है। अगला क्वेश्चन वन टू फोर यानी 124 पहुंच रहा है। आपसे कह रहा है फोटोग्राफी प्लेट के ऊपर किस रासायनिक पदार्थ का प्रयोग करते हैं? नाम मैग्नीशियम सल्फेट का है, एल्यूमिनियम सल्फेट का है, हाइड्रोजन सल्फेट का है और सिल्वर हायोलाइट का नाम दिया गया। रासायनिक पदार्थ के ऊपर क्या करते हैं? तो आप जानते हैं फोटोग्राफी प्लेट के ऊपर जो रासायनिक पदार्थ लगता है वो आपका सिल्वर हायोलाइड होता है। राइट आंसर डी के साथ बन रहा है, D is the right answers लगाते हैं। 125 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। जॉन सेनफील्ड्स ने किसका आविष्कार किया? नाम इंटेग्लियो प्रिंटिंग का है, लिथियोग्राफी का है, स्क्रीन प्रिंटिंग का है और लेटर प्रेस का नाम दिया गया। जॉन सेनफील्डर की बात हो रही है, जॉन सेनफील्डर की बात करें तो लिथियोग्राफी आंसर्स लगाइए, सी के साथ आप सही जवाब बनाइएगा, C is the right answers लगाओ। अब मित्रों आपके बताने की बारी आई कि इन 125 क्वेश्चंस के अभ्यास में फाइनली आपका स्कोर क्या है, ईमानदारी के साथ बताइएगा। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा जिससे नोटिफिकेशन समय से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ समय से ले सको। मिलते हैं क्षण में, तब तक के लिए दिल से सल्यूट, जय हिंद।